Hey guys, welcome back to my channel. If you have not subscribed it, please subscribe it, press the bell icon, hit the like button also. Friends, जैसे कि आपको पता है मैं डेली The Hindu newspaper से एक वीडियो लेके लाता हूँ और जो कि आपके एग्ज़ाम पर्सपेक्टिव से बहुत बेनिफिशियल रहता है। इसमें आप इंग्लिश newspaper के बारे में थोरोली जानते हो कि कोई आर्टिकल कैसे पढ़ा जाता है और अपने इंग्लिश कन्वर्सेशन को कैसे इम्प्रूव किया जा सकता है। तो बिना डिले किए हुए स्टार्ट करते हैं। स्केयर न्यूज़, जेक न्यूज़, मतलब स्केयर क्या होता है? स्केयर्स, स्केरसिटी आपने सुना होगा, कम है, तो जेक न्यूज़। अमिडेस्ट, अमिडेस्ट होता है amid between the violence in Manipur, जो वायलेंस चला था मणिपुर में, with limited access to internet, people had few sources to turn to for verified information. तो आदमियों के पास बहुत कम सोर्सेज हैं कि वो वेरीफाइड इन्फॉर्मेशन पे जाएं। आपको पता है फेक न्यूज़ का बहुत कंसेप्ट चला हुआ है जब से हम we have entered into the internet era, because we have advanced in the internet sector, but these are the some grey area which we are facing और जिनके consequences क्या हैं, अच्छे नहीं हैं। तो the legal work for every ground report involves a fair deals of planning by reporters, fair deal of planning by reporters in coordination with the local surfer, जो इन्फॉर्मेशन फैलाने वाले होते हैं सर्फर, जासूस लगा सकते हैं। तो यहाँ पे बात हो रही है कि भाई, यहाँ पे मेन बात यह है कि भाई जितने भी ये इन्फॉर्मेशन फैलाते हैं या इनसे क्या नुकसान होता है, क्या क्या दिक्कत है। मणिपुर का आपको केस पता है कि उधर अभी इंटरनेट बंद है और जो मैतेई कम्युनिटी का जो इशू चल रहा है, तो वो कुकी ट्राइब वगैरह का जो मतलब प्रोटेस्ट पे बंदों ने अटैक कर दिया था, कुछ ऐसे बात है। तो इस ये हमें अपॉर्चुनिटी देता है कि हम अच्छे से जानें कि फेक न्यूज़ का क्या कब कर्ब क्या होता है रोकना, तो फेक न्यूज़ को कैसे रोक जा सकता है और उसमें क्या कंटेक्स्ट है हम जानते हैं। तो इसमें जो भी चीज़ें लिखी हुई हैं एग्जाम पर्सपेक्टिव से हैं, हमारे जो कि मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से तैयारी करवा देंगे ये अच्छे से। In the age of the internet, internet की एज में fake news has become the new social evil, तो बहुत एक सोशल समाज की बुराई बन गई है, is that is haunting us, जो हमें डरा रही है। हॉन्ट क्या होता है? डराना। Recently a fake video was spread in which migrant worker in Tamil Nadu, मतलब ये पिछली बात हो रही है यहाँ पे। तो अभी पीछे तमिलनाडु में भी ऐसा हुआ था कि वर्कर पे किसी पे was being attacked by someone else and the video was spreading across the India. तो इसमें क्या होता है, कहते हैं ना, कहते मोंगरिंग बोलते हैं ना, फेक न्यूज़ वाज मोंगरिंग, घूम रही थी, मोंगरिंग बोलते हैं उसको, फेक न्यूज़ मोंगरिंग या प्रिवेडिंग, वो फैलना, ये वोकेबलरी वर्ड है, परवेडिंग, मोंगरिंग, स्प्रेडिंग, तो ये बात है।
Concern about the ongoing situation, ongoing situation के बारे में चिंता। सेम ऐसे मणिपुर के बारे में लिख सकते हैं कि भाई जो मणिपुर में जब मैती कम्युनिटी का कुकी ट्राइब का जो कि कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है तो उसको जानबूझ के स्प्रेड किया जा रहा है and government is showing concerns about the fake news spreading और pervading and we have to curb such type of menace and what are the steps we have to take, कौन से हम स्टेप ले सकते हैं जिनसे ये चीज़ें कम हो जाएंगी और क्या हम अच्छा कर सकते हैं अपनी ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर में, क्योंकि as a civil servant you have to know each and every minuscule detail of the जो हर चीज़ों की पता होनी चाहिए। तो चिंता है about the ongoing situation. The Tamil Nadu government said that those who spread rumours, जो कि रूमर्स फैलाते हैं, that migrant workers are being attack in Tamil Nadu, तो कि जो माइग्रेंट वर्कर को अटैक किया जा रहा है तमिलनाडु में, are against the Indian nation, तो देश के खिलाफ है वो, एंड they कोज हार्म। तो ये इसी तमिल, ए, आप मणिपुर के बारे में लिख सकते हैं, they cause harm to the integrity of the country, वो क्या है नुकसान पहुंचा रहे हैं इंटीग्रिटी जो शान है ना अपने देश की, उसको वो नुकसान पहुंचा रहे हैं। इन 2020, 2020 की बात करें, number of cases filed against people circulating fake news, तो आप ये डाटा कोट कर सकते हैं कि दो हज़ार बीस में, 2020 में बहुत सारे केस फाइल किए गए थे जो कि स्प्रेड कर रहे हैं fake news rumours under the section, कौन से सेक्शन के अंडर केस दर्ज किए थे, इंडियन पिनल कोड के सेक्शन 505, तो सेक्शन 505 के अंडर बहुत सारे केस रजिस्टर किए गए। Has increase by two forty one percent, two one four percent, दो सौ चौदह परसेंट बढ़ गए according to the N C R B, national crime record bureau, जो कि डाटा रखता है भाई क्या क्या सोसाइटी में कितने क्राइम बढ़ गया, कितना कम हो गया है, तो एन सी आर बी डाटा लिखता है, national crime record bureau. There is also need for stronger laws against the fake news, बहुत ज़रूरत है कि स्ट्रोंगर लॉ आए फेक न्यूज़ के लिए in India and media organisation. Media जो ऑर्गेनाइजेशन चल रही हैं या फेक न्यूज़ के लिए उनमें क्या स्ट्रोंगर लॉ की ज़रूरत है। Need to to make fact checking, fact checking routine practice, जो फैक्ट चेकिंग है रूटीन प्रैक्टिस होनी चाहिए, उसको डेली चेक करना चाहिए या कुछ टाइम पीरियोडिसिटी सेट कर सकते हैं, within the 1 hour they have to that take down that particular video if they are that rumour is mongering around the social media platform and they have to curb such type of things. Create public greater public awareness, public awareness फैलानी चाहिए। What are the challenges in curbing fake news in India, क्या चैलेंजेस आ रहे हैं, क्या बाधाएं आ रही हैं, मुसीबत आ रही हैं, प्रॉब्लम आ रही हैं कि जो फेक न्यूज़ फैल रही है उसको कर्ब करने में क्या प्रॉब्लम आ रही है। Low digital literacy, digital aware नहीं है बंदे। Like I have seen several, this are, this is the literary thing, I have seen several people, they are having multimedia mobile but they don't know how to use it properly, because just, uh, they are knowing the small small functions like calling, disconnect the mo-, uh, call, and but they are not knowing the each and every detail, जो भी पता नहीं है उनको कि डिजिटल लिटरेसी नहीं है। India digital literacy rate is still low, बहुत कम है, which makes it easy for fake news to spread. तो वो बहुत आसान बना देती है कि भाई फेक न्यूज़ को फैलाने में, as people often do not have skills to verify the authenticity of the news sources.
तो आदमियों के पास स्किल्स नहीं है, क्षमता नहीं है कि वेरीफाई कर सकेंगे authenticity of the fake news की ऑथेंटिसिटी। जस्ट वो उनके पास मैसेज आता है, जस्ट फॉरवर्ड का बटन प्ले प्रेस करते हैं एंड जो रूमर फैल जाती है। According to the India inequality report, तो ये आप रिपोर्ट को कोट कर सकते हैं, इंडिया इनइक्वालिटी रिपोर्ट 2022 के जो digital divide approximately 70% of the population has poor and no connectivity to digital service. तो 70% जो पॉपुलेशन है पुअर है, जो डिजिटल लिटरेसी नहीं है उनमें, and no connectivity digital service, उनके पास कनेक्टिविटी भी नहीं है। अमंग द पुअरेस्ट जो गरीब हैं, 20% हाउस होल्ड, जो 20% हाउस होल्ड गरीब हैं उनमें से ओनली 2.7% have access to the computer, मतलब 20% गरीब हैं उनमें से 2.7 के परसेंट के आदमी के पास ही कंप्यूटर है। And 8.9% have internet to internet facility, लगभग 9% के पास इंटरनेट फैसिलिटी है। पॉलिटिकल यूज़, पॉलिटिकल यूज़ क्या है? Fake news is often use for political purpose. Fake news को यूज़ किया जाता है पॉलिटिकल पर्पज़ के लिए in India, specially during the election. Election के टाइम पे आपको पता है, लाइक अब 2024 के इलेक्शन इज़ नियर बाई, तो इसलिए ऐसा हो सकता है। Parties use fake news to manipulate public opinion. Public opinion को, धारणा को चेंज करने के लिए फेक न्यूज़ का यूज़ किया जाता है, which makes it challenging to control to spread of fake news. तो चैलेंजिंग हो जाता है कि भाई जो पॉलिटिकल पार्टी ही इन्वॉल्व है स्प्रेड करवाने में, then how can it possible we like our organisation would able to control such type of rumour mongering जो है। Limited fact checking, fact check infrastructure इतना अच्छा नहीं है। India has limited fact checking infrastructure, limited है, and many of available fact checking organisation like PIB, जो प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो है, फैक्ट चेकिंग यूनिट है उसकी एक, और स्मॉल एंड पुअरली फंडेड, वो छोटी है और उसमें मतलब फंड ज़्यादा नहीं आता है। लैक ऑफ पेनल्टीज, पेनल्टी भी कम है। There are currently no no currently strict penalty for the spread of fake news in India, which makes it difficult to deter people. तो आदमी को डराने के लिए मोस्ट डिफिकल्ट हो रहा है from creating and disseminating fake news. तो जो डिसेमिनेट कर रहे हैं, फैला रहे हैं न्यूज़ को, क्रिएट जो बना रहे हैं और फैला रहे हैं, उनको कंट्रोल करना बहुत मुश्किल है। डेटर उनको डराना भी मुश्किल है क्योंकि पेनल्टी बहुत कम है। वो सोचते हैं कि फैला दें कोई दिक्कत नहीं है। What are the initiatives taken in this regard, इस रिगार्ड में क्या इनिशिएटिव ले ली है गवर्नमेंट ने? आईटी की जो गाइडलाइन आई थी, इंटरमीडिएटरी जो मध्यस्थता करते हैं प्लेटफॉर्म है जो भी, फेसबुक, ट्विटर वगैरह, guidelines and digital media ethics code आए थे, रूल्स 2021 के आए थे। तो आईटी के ये इंटरमीडिएट गाइडलाइंस आई थी। प्रपोज करते हैं दैट सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म, जो भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म are required to remove content that has been fact that has been fact check by the press इनबो, जो पीआईबी के द्वारा फैक्ट चेक किया गया, पीआईबी की यूनिट है जो फैक्ट चेकिंग की, अगर वो देखते हैं कि ये गलत इन्फॉर्मेशन है तो इमीडिएटली जो कि प्लेटफॉर्म है, जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है, उनको निकाल देंगे जिनको उन्होंने फॉल्स क्रिएट किया, समझा है, डीम्ड होता है समझना।
This rule, जो भी रूल है, aims to curb the spread of fake news and misinformation on the social media platform पे ये कर्ब करने के लिए उनको। तो दूसरा रूल है IT act 2008 का, जो इसका सेक्शन 66 डी है इसका of the IT act 2008 regulates करता है offence related to the electronic communication, जो इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन के रिलेटेड है। IT act 2008 का 66 डी आपको ये देता पावर कि भाई इनको कंट्रोल कर सकते हैं जो भी इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन है। This includes punishing individuals who were who send offensive message, offensive मतलब भड़काने वाले, थ्रू दी कम्युनिकेशन सर्विस और social media platform. Social media platform के थ्रू कोई स्प्रेड ऐसी करता है मैसेज तो उसको पकड़ के सज़ा दी जा सकती है। This can act can be use to penalise those who spread fake news through electronic communication. Disaster management 2008 का आपको पता है कोरोना के टाइम पे बहुत यूज़ हुआ था ये, क्योंकि कोई स्पेसिफिक ला नहीं था आदमियों को बाहर निकलने से रोकने के लिए। डिजास्टर मैनेजमेंट 2005 का यूज़ हुआ था। And the disaster management 2005 act and the epidemic, जो एपिडेमिक होती है महामारी फैल जाती है, डिजीज एक्ट 1897, ये बहुत पुराना है, आज़ादी से पहले का, specially during the COVID nineteen regulates the circulation of fake news और rumours that can cause panic among citizens. IPC का जो है इंडियन पिनल कोड 1860 का आपको पता है, अभी एक नया रिसेंट अपग्रेडेशन भी आया है कि इनको चेंज करेंगे, भारतीय न्याय संहिता बोलेंगे इनको। It regulates fake news that causes riots, जो दंगे फैलाती है, इंफॉर्मेशन दैट कोज डिफेमेशन, और इंडियन पिनल कोड का सेक्शन 505 है आपको पता है। This act can be used to hold individuals accountable for spreading fake news that incites violence and defame, बदनाम करते हैं किसी को, समवन कैरेक्टर, किसी का कैरेक्टर को टार्निश करते हैं उसकी इमेज को और डिफेम करते हैं। Who should, what should be the way forward, क्या रास्ता निकलना चाहिए इस चीज़ों का, तो ये आपको ज़रूर लिखना है अपने आंसर राइटिंग में। प्रमोट मीडिया लिटरेसी, तो प्रमोट करना चाहिए हमें मीडिया लिटरेसी को, आदमियों को ज़्यादा से ज़्यादा कैंपेन या लोकल इन्फ्लुएंशियल पीपल को इन्वॉल्व करो और स्प्रेड करो उस चीज़ को। Education and awareness are critical tool in combating fake news. Combat होता है किसी चीज़ को रोकना। People need to taught how to verify sources, कैसे सोर्सेज को वेरीफाई करें, फैक्ट चेकिंग क्लेम्स को, and understand the difference between the reliable and unreliable news sources को। स्ट्रेंथन लॉ, कानून को मजबूत करो। India has some laws against the fake news but they need to be more robustly enforce. Robustly बहुत मजबूती से इन्फोर्स करने हैं, उनको लगाना है। Laws need to be updated, address the rapidly evolving online media landscape, जो उसको मतलब प्रॉब्लम को सोल्व करने के लिए एड्रेस यहाँ पे पता मतलब नहीं है, एड्रेस है किसी चीज़ को रिजोल्व करना। दी रैपिडली जो ज़्यादा एकदम से स्पीड बढ़ रही है, इवॉल्विंग ग्रो कर रही है ऑनलाइन मीडिया लैंडस्केप, जो ऑनलाइन मीडिया का क्षेत्र है उसमें बढ़ रहे हैं, उसको कंट्रोल करना चाहिए। इंक्रीज रिस्पॉन्सिबल जर्नलिज्म, प्रोत्साहन देना चाहिए रिस्पॉन्सिबल जर्नलिज्म को। आपको पता है बहुत सारे न्यूज़ चैनल भी ऐसे ही फेक न्यूज़ फैलाते हैं, तो उनको भी रिस्पॉन्सिबल बनाना चाहिए। जर्नलिस्ट नीड टू अडहेयर, उनको नीड टू अडहेयर मतलब पालन करना चाहिए ethical standard and accountables for the media reporting. Media organisation can play a role in promoting responsible journalism. तो जो मीडिया ऑर्गेनाइजेशन है वो प्ले कर सकती हैं responsible role journalism and fact checking में। Encourage social media companies to act. Social media जो कंपनीज है उनको इंकरेज करना चाहिए, प्रोत्साहन देना चाहिए कि भाई आप एक्ट करो। Social media platform need to be more proactive, proactive होना चाहिए in in identifying and removing fake news. They can use artificial intelligence tools, जो ए आई टूल यूज़ कर सकते हैं social media platform, identify fake news and work with the fact checking organisation to verify news stories. Encourage fact checking organisation, तो check for fact checking organisation can play critical role in verifying news stories and educate people about the fake news. This organisation need to be encourage, तो ऑर्गेनाइजेशन को इंकरेज करो, जैसे पीआईबी की फैक्ट चेकिंग यूनिट है, and supported by the government and media के द्वारा सपोर्ट करना चाहिए इनको। मतलब ये इंडिविजुअल कोई ऑर्गेनाइजेशन नहीं कर सकती, ये चीज़ है, मतलब कंसोलिडेटेड एफर्ट चाहिए सबके लिए। मतलब कुछ लोकल पीपल को भी अवेयर रहना चाहिए, उनको वेरीफाई करना चाहिए, जो भी अपने मीडिया आउटलेट्स हैं इनको भी देने ध्यान देना चाहिए। और पीआईबी जो फैक्ट चेकिंग है उसको रिपोर्ट करो जल्दी से जल्दी, ताकि उसको टेक डाउन कर किया जा सके इन्फॉर्मेशन को। The fact checking unit of the PIB busted, busted मतलब निकाल दिया उन्होंने 1160 केसेस को false information since inception, inception मतलब स्टार्टिंग से जब से पैदा हुआ इन नवंबर दो हज़ार उन्नीस, दो हज़ार उन्नीस में ये बनी थी unit. Encourage responsible social media use, social media user हैं जो individual need to take responsibility for the social media use. हर एक आदमी को इंडिविजुअल को रिस्पॉन्सिबल होना चाहिए। They need to avoid sharing unverified news stories and be more critical what they see online. तो उनके ऑनलाइन देखते हैं उनका क्रिटिकल आलोचक होना चाहिए, उनको ऐसे नहीं है शक की नज़रों से, सस्पिशन से देखना चाहिए कि ये रियल न्यूज़ है या फेक न्यूज़ है। तो ये आम आदमी की भी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है। शेयर कर दो अपने फ्रेंड में और डेली देखते रहो। यही एक तरीका है जिससे आप इंग्लिश बोलना सीख सकते हैं, क्योंकि पहले आप रीडिंग, क्योंकि जब तक आपके माइंड में फाइल नहीं होगी कैसे स्ट्रक्चर बना हुआ सेंटेंस का, you would not able to speak in English. First of all you have to upload files in your mind by reading newspaper and you have to just जज the how they are framing sentence. Okay friends, आज के लिए इतना ही, बाय।